Faizan Tajul Auliya old age home द्वारा हजरत बाबा सैयद मोहम्मद ताजुद्दीन औलिया की जेर सरपरस्ती में रविवार को ताजबाग के ग्राउंड में इज्तेमाई शादी यानी सामूहिक विवाह का आयोजन किया गया, जहां करीबन इकतालीस जोड़ों ने एक साथ निकाह कबूल किया। इस इज्तेमाई शादी के कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी, पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार, हजरत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट के अध्यक्ष प्यारे खान ने शामिल होकर इस तरह के सामाजिक आयोजन पर प्रसन्नता जताते हुए सभी जोड़ों को बेहतर भविष्य की शुभकामनाएं दी है।
कार्यक्रम में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी, पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार, हजरत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट के अध्यक्ष प्यारे खान, आयोजक मौलाना इरशाद व आयोजन समिति के पदाधिकारी एवं कार्यकर्ता मौजूद रहे। आयोजन को लेकर Faizan Tajul Auliya old age home एवं आयोजक मौलाना इरशाद द्वारा व्यापक तैयारियां की गई। सभी जोड़ों को कमेटी की ओर से अलमारी, पलंग सहित गृहस्थी का सामान भेंट किया गया। इस अवसर पर हजरत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट के अध्यक्ष प्यारे खान ने लंबे समय बाद इस तरह के सामाजिक कार्यक्रम का आयोजन किए जाने पर Faizan Tajul Auliya old age home की सराहना की और बिना झिझक इस तरह के आयोजन किए जाने के लिए सभी को प्रोत्साहित किया।
पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पे यहाँ के कुछ लोगों ने इस प्रोग्राम पे रोक लगा दी थी। मुझे पता नहीं कि क्यों अच्छे प्रोग्रामों के लिए रोक लगा दी जाती है। मौलाना इरशाद साहब आए मेरे पास और मुझसे कहा कि हम हज़रत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट के मेला ग्राउंड में पहले जैसे शादी होती थी वैसे ही हम लोग प्रोग्राम अरेंज करना चाहते हैं। तो मैंने उनसे कहा कि कोई भी अच्छे काम के लिए आपको अनुमति या परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं। और इसमें सबसे बड़ा जो हाथ है वो हमारे nagpur के पुलिस कमिश्नर श्री।
इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने आयोजक मौलाना इरशाद के नेतृत्व में Faizan Tajul Auliya old age home एवं हजरत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट के सहयोग से आयोजित इस इज्तेमाई शादी की सराहना करते हुए सभी जोड़ों एवं उनके परिजनों को बधाइयां देते हुए आशीर्वाद दिया। साथ ही अमितेश कुमार ने अपना अनुभव साझा करते हुए उस वक्त को याद किया जब शहर में उनकी नियुक्ति हुई थी। शुरुआत में ताजबाग क्षेत्र से कई गैर सामाजिक गतिविधियां सामने आया करती थी। तब उन्होंने यह ठान लिया था कि इन सभी गैर सामाजिक गतिविधियों और इनको अंजाम दिए जाने वालों को जड़ से खत्म करके क्षेत्र को सही मायनों में पवित्र बनाने का संकल्प उन्होंने उठाया था और आखिरकार उन्होंने इस संकल्प को पूरा भी किया।
ताजुद्दीन बाबा ट्रस्ट की बहुत सारी जमीनें जो यहाँ पे थी वो बेकायदेशी तरीके से कुछ लोग ने इसको अवैध कब्जा करवा के रखा है। इस प्रकार के जो अवैध कब्जे जो और उस पे से कुछ लोग रेंट वसूल कर रहे हैं गैर तरीके से, अवैध तरीके से, मेरा ट्रस्ट के माध्यम से आग्रह रहेगा कि इस प्रकार के जो लोग जिन्होंने इस प्रकार की जमीनें बेच रखी हैं, जो गैर कायदेशी तरीके से बेच रखी है, उसको आप अपने रिकॉर्ड से आइडेंटिफाई करवाएं, हमारे पास फरियाद दिलवाएं और इस प्रकार के आरोपियों पे हम कार्रवाई करेंगे। क्योंकि आगे ताजुद्दीन बाबा परिसर का बहुत विकास का बहुत आराखड़ा, बहुत विस्तृत आराखड़ा शासन ने और माननीय नितिन गडकरी साहब के मार्गदर्शन में तैयार हो रखा है। हॉस्पिटल्स नए बनने वाले हैं, बहुत सारे नए नए विकास के काम होने वाले हैं। इस प्रकार की जो गैर कायदेशीर कब्जा जमीनों पे या गैर कायदेशी तरीकों से जो हजरत ताजुद्दीन बाबा ट्रस्ट की जमीनों को जो बेचा गया है, उस प्रकार के क्रिमिनल्स पे बहुत कड़क कार्रवाई होनी जरूरी है। हमारे।
INBCN news के लिए अजित कुंवर के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।